Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम आपके लिए तुलसी से संबंधित एक वीडियो लेकर आए हैं। सर्दी के मौसम में ज़्यादातर सभी लोगों की परेशानी होती है कि उनकी तुलसी माता सूख जाती है, उसके पत्ते झड़ जाते हैं। तो उसके लिए हम आज आपके लिए घर पर ही तैयार होने वाला एक fertilizer लेकर आए हैं, जिसको हम घर पर ही तैयार कर सकते हैं।
जिस
और एक दूसरा fertilizer हमें मार्केट से बहुत ही सस्ते में और आसानी से मिल जाता है, उसके बारे में हम आपको आज बताएंगे। तो तुलसी फरवरी के महीने में हमारी तुलसी लगभग सभी की इस तरह की सूख जाती है, उसके सभी पत्ते झड़ जाते हैं और केवल डंडियाँ ही रह जाती हैं। तो इस तरह की सूखी हुई तुलसी को हम उखाड़ेंगे नहीं और ना ही उसको फेंकेंगे। इन डंडियों को हम ऊपर ऊपर से इसकी सारी कटिंग कर देंगे और कटिंग के बाद फरवरी के महीने में बसंत पंचमी के बाद जब बसंत आ जाती है तो इन सभी डंडियों में नया फुटाव आ जाता है और हमारी तुलसी फिर से हरी भरी होने लगती है। लेकिन इसको हरी भरी बनाने के लिए हमें कुछ मेहनत करनी पड़ती है। पिछली वीडियो में मैंने आपको एक fertilizer घर पर तैयार करने वाला बताया था, तो इस वीडियो में भी हम इसी तरह से एक नया fertilizer बनाएंगे। उससे पहले हम सारी तुलसी की सूखी हुई डंडियों को निकाल देंगे। इस तरह से कैंची या आपके पास जो भी इसको निकालने का औजार हो उसकी सहायता से हम सभी सूखी हुई टहनियों को, सूखी सूखी डंडियों को निकाल देंगे। इन सभी की कटिंग करने के बाद अब हम उस सस्ते से fertilizer का जिक्र करेंगे। ये जो पत्थर से दिखने वाले हैं, ये दो तीन छोटे-छोटे पत्थर से हैं, इनको हम सुहागा के नाम से जानते हैं, जो नॉर्मली किराने की या ग्रोसरी शॉप पे मिल जाती है और ये हमारे किचन में यूज़ करने वाली चीज़ें होती हैं। तो सुहागा कोई ज़्यादा महंगी चीज़ भी नहीं होती है, इसको हम मार्केट से बड़ी आसानी से ले लेते हैं और ये बहुत ही सस्ता मिलता है। तो उससे पहले हम इस तुलसी के जो हमारी मिट्टी है उसको खुरपी से या जिस भी औजार से आप इसको, इसकी मिट्टी को ठीक करते हैं, इस तरह से सारी मिट्टी को कुरेद लेंगे और इसको अच्छे से इसकी गुड़ाई कर देंगे और मिट्टी को बिल्कुल नरम और हल्की बना लेंगे। और सारे जो इसके आसपास पत्ते वत्ते गिरे होते हैं उन सभी को हम निकाल देंगे और मिट्टी की बड़े अच्छे से साफ़ सफाई कर लेंगे। और ये जो हमने पत्थर जो सुहागा है उसको हमने पीस लेना है और पीसने के बाद हम इसको एक पाउडर की फॉर्म में रख लेंगे।
और पीस ये जो सुहागा है ये नॉर्मली किराना स्टोर पर मिल जाता है और अगर आपको किराना स्टोर पर नहीं मिलता है तो इसको आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं, वहाँ पर भी ये बड़ी आसानी से मिल जाएगा। और इसका मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। तो हमने इस पाउडर को सारी इस मिट्टी के अंदर अच्छे से मिला देना है। मिट्टी में इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि सारे में इसका असर चला जाए और ऊपर से पानी इसमें हमने अवश्य देना है। और गुड़ाई करने से पहले हमें इस बात का ध्यान रखना है कि मिट्टी जो है वो गीली नहीं होनी चाहिए। कोई भी हम इसमें fertilizer डालते हैं तो किसी भी पौधे की मिट्टी गीली नहीं होनी चाहिए। सूखी मिट्टी में ही हम खाद डालें और उसके बाद उसमें पानी दें तो उसका असर ज़्यादा अच्छा रहता है। तो हफ्ते दस दिन के बाद ही आप देखेंगे कि हमारी तुलसी इस तरह से बिल्कुल हरी भरी हो जाएगी। तुलसी के पौधे को अच्छी ग्रोथ देने के लिए हमें एक विशेष ख्याल रखना होता है। कुछ लोगों की तुलसी लंबी लंबी चली जाती है, फैलती नहीं है, तो उसके लिए हमें तुलसी के पौधे को इस तरह से ऊपर से पिंच करना होता है। जहाँ पर भी उसकी मंजरी आती है इस तरह से पौधे को पिंच कर देंगे तो वहाँ से उसकी लंबाई नहीं बढ़ेगी और वो नीचे नीचे फैलाव और भारी भारी तुलसी होने लग जाती है। कोई तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखते हुए हम अपनी तुलसी को हरा भरा बना सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने मित्रों परिजनों में इसको आगे से आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। तो इस तरह से हम अपनी सारी तुलसी की मंजरी को समय समय पर उतारते रहें, क्योंकि यदि तुलसी की मंजरी तुलसी के ऊपर लगी रहती है तो तुलसी आगे नहीं बढ़ पाती है, क्योंकि उसकी सारी ताकत उसके फूलों को बनाने में ही लग जाती है। तो इसलिए जितनी भी इस पे मंजरी आती है उसको हमें समय समय पर उतारते रहना चाहिए। इसका साइंटिफिक रीज़न तो यही होता है कि तुलसी की सारी पावर जो है वो इसकी मंजरी को बनाने में लग जाती है। और धार्मिक हिसाब से देखें तो कहा जाता है कि तुलसी पर जितनी मंजरी होती है वो माँ तुलसी के ऊपर एक भार होता है, तो हमें उस भार को उतारते रहना चाहिए, तभी हमारी तुलसी आगे अच्छे से ग्रोथ कर पाती है। अब हम आपको एक दूसरा घर पर तैयार करने वाला fertilizer बताएंगे जो आम तौर पर घरों में सभी के होता है। ये जो आपको सफ़ेद सफ़ेद हमारे पास इस डब्बे में दिखाई दे रहा है, ये है जो हम लोग घरों में लस्सी या मट्ठा जिसको कहते हैं वो है। या लस्सी मट्ठा ना हो तो जैसे दही जो होती है, दही को हम पानी में मिक्स करके और उसका इस तरह से एक ये घोल बना करके अगर हम अपने तुलसी के पौधे में डालते हैं तो हमारी तुलसी बहुत ही अच्छी हो जाती है। और ये एक फ्री का fertilizer है जो हम अपनी तुलसी को अपने घर पर ही आसानी से दे सकते हैं। इसका प्रयोग हम पंद्रह दिन में अपने पौधे के लिए कर सकते हैं। पंद्रह दिन में एक बार अगर हम इसको डाल देते हैं या महीने में भी एक बार डाल देते हैं तो हमारी तुलसी बिल्कुल हरी भरी रहेगी, उसमें किसी तरह की कोई परेशानी नहीं आती है। तो ये थी तुलसी से संबंधित हमारे पास जो छोटी सी जानकारी थी। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और इस जानकारी को अपने तक ना रखें, अपने मित्रों और प्रियजनों में इसको आगे भी शेयर करते रहें। तो मिलते हैं इसी तरह के अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।